नमस्कार बच्चों, मैं मनोसर आप लोगों के सामने क्लास टेंथ के लिए पहला प्रैप्टिस्ट ले करके उपस्तित हुआ हो बच्चों, जो भी बच्चे इस सांग क्लास टेंथ का एक्जाम देंगे, उनको मैं एकदम आत्मा से मैं पकड़ने का प्रयास करूँगा, वो बच्चे, पहले तो आने वाले दस दिनों में हमसे आप लोग एक बंग, जब तक आपका मैथ का पेपर, साइंस का पेपर, इंग्लिस का पेपर नहीं हो जाता है, लगातार मैं आपके साथ जुड़ा रहूँगा, और आप लोगों को एक से एक बहतरीन प्रैक्टिस सेट देता रहूँगा, मेरा पूरा ये, मुझे पूरा ये विश्वास है बच्चों, कि जिसने भी ये पूरा प्रैक्टिस सेट, मैं लगभग 10 प्रैक्टिस सेट कराऊंगा, और जिसने भी ये 10 प्रैक्टिस सेट कर लिया, उसका 80% क्वेशन यहां से फसना, 100% गारंटीड है बच्चों, तो ये विडियो के और क्लास्टेंग के लिए है, और ये प्रैक्टिस सेट टंबर पहला है बच्चों, आज ये पहले क्वेशन पर देखिए, कि ही दो संख्याओं का लस्यम साठ है, तो था लस्यम 3 है, यदि एक संख्या 12 है, तो दूसरी संख्या क्या हो, संख्या गुणे वितिय संख्या, ये छोटा सा कांसेप्ट है बच्चों, एलस्यम इंटू एक सियम बराबर प्रतम संख्या गुणे दूति संख्या, तो आपके क्वेशन में एलस्यम कितना दे रख्था है बच्चों, स्याट, एक सियम कितना दे रख्था है, पहली संख् दूसरी संख्या को बच्चों हम साथ बड़ में सेकेंड नंबर लिखेंगे अब ध्यान दीजिए का सेकेंड नंबर इस इकवल चुछ साथ गुणे तीन बटा बारा बच्चों इसको हम चाहे इस तरफ लिखें चाहे उस तरफ लिखें उससे ज्यादा कोई फरक नहीं नमर जो आपका आ जाएगा पंद्रा ब्रक्चों सेवकेंड नंबर पंद्रा और अपसर सभीया जैए जी हएं बट्चों यहांपर्ण का आपसर नंबर भी ऐट एंसर हो ओके बच्चों हां बच्चों दूसरे क्वेशन की सुरुवाद करते हैं एक सुन्यतर परिमेश संख्या और एक अपरिमेश संख्या का गुरनफल सदय होता है ज्यान दो बच्चों की सुन्यतर इसका पहले मतलब सेन्य हो सुन्य धन इतर यानि सुन्य से अलग यानि वह संख्या जो सुन्य नहीं हो सकती सुन्य लावा कोई भी एक से लेकर अनंतर की कोई भी संख्या भोचा है। एक सुनेतर पर्मेय संख्या और एक अपर्मेय संख्या। जब लिए हैं जब भी इनका मल्टिप्लाइए या गुरा कड़ाए जाएगा तो सदय अपरमेश संख्या ही आपको प्राप्तरों समझ में आया अपने विडियो में जुच्छ अब अपने प्लब कराएंगे आपको परमेश संख्या मैं इस सारी का्या दो दूंदियों में मिले चलि अगर एक क्वेस्टन की वार हम लोग करते हैं रेखा यूग मसमी करन एक्स बराबर एक्स प्लस टूवाई-5 इस इपल जी ओ और फोर एक्स प्लस एट वाई-20 इस इपल तूजी रो के हर्फ होंगे बच्छों ध्यां दीजिएका इसका कांसेट प B1Y प्लस C1 इस इक्वल टू जीरो और A2X प्लस B2Y प्लस C2 इस इक्वल टू जीरो यह दो रेखाओं के मानक समीकरन हैं अगर यदि A1 बटे A2 नाट इक्वल टू यानि बराबर नहीं है B1 बटे B2 यदि इस कंडिशन को यह फालो कर रहा है तो इसका केवल एक हल होता है बच्छों केवल एक हल हाँ ज्यां दीजिएगा बच्छों अगर A1 अपाल A2 नाट इक्वल टू B1 अपाल B2 तो इसका केवल केवल एक हल होगा और बच्छों दूसरा कंडिशन अगर A1 अपान A2 बराबर B1 अपान B2 बराबर C1 अपान C2 अगर ये सिच्वेशन को फालो कर जा रहा है तो इसके अनेक हल होगे कैसे हल होगे बच्छों अनेक हल होगे ठीक है जान दीजिएगा इसके कैसे हल होगे अनेक हल होगे और यदि यदि बच्छों A1 अपान A2 बराबर B1 अपान B2 नाट इक्वल टू C1 अपान C2 अगर इस कंडिशन को फालो कर रहा है तो इसका कोई हल नहीं होगा जान देना बच्छों इसका कोई हल नहीं होगा ज्यान दो बच्चो फिर से समझेगा ये दो रेखा यूग में दिये हैं और इनके कितने हल होंगे आप से पुछ रहा है को हमने आपको सिस्टम बता दिया कि कोई भी समीकरण आप तुरंग लगा सकते हैं अगर A1 upon A2 not equal to B1 upon B2 है तो इसका तेवर एक हल होगा A1 upon A2 बराबर B1 upon B2 बराबर C1 upon C2 तो इसके अनेक हल हो जाएंगे और A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 not equal to C1 upon C2 तो इसका कोई भी हल नहीं होगा अब आए हम लोग किस समीकरण को देखते हैं ये क्या किया रहा है इसको चेक करते हैं बचो क्या है याक्स प्लस 2Y minus 5 बराबर 0 और दूसरा है 4X plus 8Y minus 20 is equal to 0 बचो ध्यांच से समझिएगा इसका गुड़ांग कुछ नहीं है तो A1 बराबर 1 माना जाएगा B1 बराबर 2 माना जाएगा C1 बराबर minus 5 माना जाएगा और ध्यांदेना होच चार माना जाएगा B2 बराबर 8 माना जाएगा C2 बराबर minus 20 माना जाएगा अतर अब ज़रा इन कंडिशन को फालो कराओ कि क्या एवल अपन A2 A1 कितना है आपका A1 है आपका ध्यान दो इसके अंसार चलो पहले A1 कितना है A A2 कितना है 4 बराबर B1 कितना है 2 और B2 कितना है 8 इसको भी कर दो एक बटा 4 फिर C1 की ओर चलो C1 कितना है minus 5 और C2 कितना है minus 20 minus minus कटा पाउच एक्कम पाउच को बिस यानि कि मचव 1 बते 4 ऱाबर एक बते 4 जा बराबर एक बता 4 किस कंडिशन को फालो कर रहा है बच्चो इसको फालो कर रहे अर्था इसका क्या सही होगा और परहолод रुमीत रूप से अनेक हर भोंगे बच्चो इसका सबसे बड़ी संख्या जिस से 70 और 125 को विभाजित करने पर कंसर से 5 और 8 प्राप्त होता है वह संख्या कौंस है जिस संख्या से 70 और 125 को विभाजित करने यह दो यह दो टो क्त्या नहीं होंगे कौकि इन दोकर से भाग गलने पर इसमें यह 17 और 35 देंगे तो 65 दूना एक सो पीस एक सो पचीस को डंग जाएगा आठ से सांपको प्राप्त नहीं हो रहा है इसलिए आपका जो सही आप्शन होगा वो आप्शन एग आए बच्छों पांच में को ध्यान से देखते हैं तीन के प्रथम पांच गुर्जों का योग है यारी तीन सभी को जोड़ो वोच्यों तीन च्छे तीन नौन आठारा अठारा बारत तीस तीस और पंदरा पैतालिस आपका सही आप्शन हो जाए बच्छों इस क्वेश्चन पे गौर करो खतरनाक सवाल यह पूरा एक अब्जेक्टिव क्वेश्चन है बच्छों मुझे प्रैक्ट आए इस क्वेश्चन को हम लोग बनाने का प्रयास करते हैं एक दव हल्वा बना देगे बच्छों पूरे पेपर को टेंसर नहीं लेने का दुधास समीकर्ण इतना के बारे में निम्नितिक कथनों पर विचाल कि दिये गए समीकर्ण के विवित्तकर सुन्य से कम है या समीक प्रयास करते हैं इस समीकर्ण का विवित्तकर निकालते हैं बच्छों समीकर्ण क्या है वच्छों तो यक्स स्क्वेर माइनस चार यक्स प्लस 3 बराबर 0 बच्छों अगर आप ने पढ़ा होगा तो विवित्तकर को अगर आप जानते होंगे तो जरूर जानते होंगे कि कि समीकर्ण का जो विवित्तकर होता है उसको वर्चोर D से डिनोट किया जाता है और D is equal to B square minus 4AC is equal to 0 या विवित्तकर्ण जो होता है वर्चोर D is equal to B square minus 4AC समीकर्ण के पहले हम लोग विवित्तकर्ण निकाल के देखते हैं इस समीकर्ण के बराबर है 2-4 वर्चोरwert एक की वैल्यू दो, गुड़ा C की वैल्यू टीन, यह हो गया का बच्चो चार्च होगे 16 माइनस का स्कॉयर करेंगे, प्लस को जाता है, आप लोग जानते हैं इसको, तो यह हो गया 16, चार दुने 8, आट तिरिक 24, इसका रिजल्ट आ गया बच्चो माइनस 8, माइनस 8 आ गया तो इस समीकर्ण के जो मूल होंगे, वो होंगे वास्तविक वास्तविक असमान, जानतों बच्चो किसी समीकर्ण के दो मूल आते हैं, अलफा और बीटा, अब इसको हल करेंगे तो इसका मूल आएगा, अभी हम हल करने नहीं जा रहे हैं, क्योंड इसी से हमारा काम निकल ज तो इसके जो मूल होंगे अलखा और वास्तविक और असमान होंगे अगर विभित्तकर डी कामान जीरो आजाता है तो मूल वास्तविक वास्तविक और समान होते हैं अगर डी कामान बचो नेगेटिव आ जाता है तो मूल कालपनिक होते हैं यानि कोई भी वास्तविक मूल नहीं होता है कालपनिक मूल इसके होते हैं अब आप इसको गवर करिए इसको देखिए दिये गए समिकरण के विभित्तकर सुनने से कम है बिल्कुल दिये गए समिकरण के विभित्तकर माइनस 8 हाया है तो इस प्रकार से पहला आप्शन हमारा क्या हो जाता है सही हो जाता है समिकरण में कोई मूल वास्तविक नहीं है बच्चों मेरे अगर प्लस में आता तो वास्तविक होता जीरो भी आता तो भी वास्तविक होता चुकि यह माइनस आठ आया है इसलिए इसका मूल वास्तविक नहीं है तो option B भी आपका सही है C को देखिए समीकरण का भीविक्तकर सुन्य है नहीं, समीकरण का भीविक्तकर माइनस आठ है समिकर्ण के मूल वास्तविक है, समिकर्ण के मूल वास्तविक नहीं है बच्चों, नेगेटिव में आया अगा जुबित्त कर तो समिकर्ण के मूल कैसे होंगे, कालपनी खुरूप, इस प्रकार से ये दो आप्षन हमारे गलत हो जाते हैं, A और B हमारा सही है, यानि कि हमारा वास्तविक नहीं है, बहुत बढ़ी है क्वेशन है, इसको जरूर आप लोग प्रेक्टिस करना, यह पिछले वर्सों में आया हुआ हुआ क्वेशन है, इसलिए इसको जरूर ध्यान से देखे, क्वेशन नमर से देखे, द्यान दीजे, A, O, B, C, एक आयत है, जिसके तीन स सिर्स, यह, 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 और दिये गए हैं, इसका विकर्ण ग्याद करना है, आयत को तो वच्छो सभी लोग जानते ही होगे, हमें आयत भी बताना पर रहेगा, वर्जामिति याक्रिटी, जिसमें चार हुजाय होती है, चारो कोण 90 अंस के होते हैं, और आमने सामने की हुजा बताने पर दो लगता है, विकर्ण जानते हो लोग एने की हुजाह, ओ इसका आप से वकर्ण पूछ रहेएं भोच्छो, तो विकर्ण जानते हो ढएं भोच्छो, दो कोनों को मिला दो ही होता हैnin आपल मेर्ण बंदी, अब बेख़े निर्द्यार्ण ज्यानिती में दो बिंदों के बीच की दूरी का सूत्र D is equal to आपने पढ़ा होगा under root x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का whole square बच्चों में चलो हम लोग इसको x1 मान लिए और इसको y1 मान लिए तो ये क्या होगा x2 होगा और ये क्या होगा y2 होगा ज्यान दीजे वोच्चों अब दो बिंदों के भीच की दूरी का सूपर कैसे लगाएंगे x2 कितना है हमारा 5 है यह नि 5 है 5 minus x1 कितना है 0 है इसको बता दिया ठीक square है तो square लगा दिया फिर y2 y2 कितना है वोच्चों y2 है आपका 0 और y1 कितना है y1 है 3 इसका कर दिया square चलिए ठीक है फिर से आगे बलते हैं डी इस इक्वल टू 5 में से 0 गए बच्चों तो 5 पांच का वर्ग 25 प्लस इसमें से इसको घटाएंगे तो तीन तरीक के नो नो का नो को जाए ठीक है बस यह अब डी इस इक्वल टू कितना हो गया अंडर रूड चोंतीस क्या देखो ऑप्शन में मिल रहा है कहीं दो विंदूओं के बीच की दूरी के सुप्र के हिसाब से हमने लगाया और जा करके आपका विकान कितना आ गया लगाने का प्रयास करते हैं जानतों वोचो आठवे नंबर के क्वेशन को देखो अब चुकि हमें बार-बार बोर्ट पर देख करके ही क्वेशन हमें पहणना परता है इसलिए आप से कम संपर्ण हो पा रहा है लेकिन आप लोग क्वेशन की ओर फोकस करें पूरा दिमां अपने क्वेशन पर यदि समीकरण इतना का एक मूल एक बटा दो है तो के कामान क्या होगा आईए हलवासा क्वेशन है एक दो क्या है बोचो याक्स स्क्वेर प्लस के याक्स माइनस पांच बटे चार बरावर जीरो बचो आपने हमें उमीद है कि आपके घुरों ने आपको ये भी बताया होगा बचो तो अल्फा प्लस बीटा बरावर क्या होता है माइनस बी अपां ए तो अल्फा यानि इसका पहला मूल है पहला मूल क्या दिया है एक बटा दो और प्लस बीटा बीटा हमें नहीं मालूम है बचो चलो बीटा को लोग निकाल लेंगी बी क यहां फिर से जहन दो एक यक्स स्काइब का गुड़ाम एक होती है एक तो इसको सी से डिनोट किया जाता है मिनस पाइड़ा इसको रियां देना अब हम यहां पड़ा अलका पुलस बीटा इसको हमारा क्या कह रहा है alpha प्लस beta is equal to minus B अखान है K दिख मेलु कितनी क्या रख दो कि familiar नूम्म एक ऺंव माईनिस लगा के रखें को अपनी है तो इस प्रकार से आपने क्या देखा 1 बढ़ते दो विटा इस इक वर टो mauvais माईनस के इसको शमीकर नंबर एक मानु्म से रखो फिर देखो दूसरा आपने सीखा होगा कि अलफा इंटू बीटा बराबर सी अपान ए यह तो हमारा फर्मूला हो गया बोच्चो अलफा हमें मालूम है एक बटा दो बीटा यहां से निकल जाएगा बोच्चो सी की वैल्यू कितनी है माइनस पांच बटा चार बटा में एक लगाने से को जादा फरक पड़ने वाला नहीं है तो यानि एक बटा दो बुड़े बीटा बराबर इस एक को खतम ही समझे है कोई मतलब नहीं है इसका हम इसको ही रेज ही कर देते हैं ठीक है तो माइनस पांच बटे एक था वो समागत हो जाए इस से आप इसको काड़ सकते हैं दो दूने चार तो बीटा की वैल्यू कितनी आ गई वच्चो माइनस पांच बटा दो बीटा की वैल्यू आ गई माइनस पांच बटा दो बीटा का यही मान समीकरण में रख करके वच्चो जयान दीजिए के कमान निकल जाएगा बहुत आराम से बीटा का यही मान उठा करके यहां पर रख दीजिए के कमाना को ज्याथ हो जाएगा चलिए हम करके दिखाते हैं जहां दीजिए कि समीकर्ण हमारा समीकर्ण में से आपको सामट कर लेना है लगाई के बीटा की फिटा फिलद की इतनी आई, minus 5 बटा 2, बराबर minus K, लो बचो इसको सालू करते हैं, दोनों का लगर से कितना हो जाएगा, 2, यहां बचा यह, इस plus और इस minus का बड़ा, minus कितना हो गया, 5 बराबर minus K, 5 में से एक निकला बचो कितना बचा, minus 4, 4 बटा 2, बराबर minus K, प्राक्टिस को परक्टिस सेट को यह 10 दिन के समय में अपनी नीज्च सुक चैन्ज हो और पूरी मेहनत से एक तम अपने पढ़ाई पर लग जाओ ठीक है बचो चलिए अगले question की ओर ध्यान देते हैं इसको हम ही जिस कर देते हैं ह। ह कि भैपर दो त्रीपुट समरूप होते है अब कि अगर दो कि अगर दो त्रीपुट के निया है तो दोनों सवरूप कहलाते हैं दो सवरूप कहलाते हैं हैं तीसरा इंगल इंगल और उनके 20 की यह सवरूप कहलाते हैं कोण वराबर होऊं को पहले करा से संहां के संगत कौन वराबर है इस प्रकार से अपका पहला अब रूप दोस रिखुप होते हैं लिए तर मुझेगे आंग भाप यह से vrijुखस मुझेद तो संगत भजाओं का जुएम मेरा वछ गया दोसाई यह भी आप्षिन सही होगिया तो हमारा सही आप्षिन क्मसा है उपर युप्त दोनों आप इसको टीक मारेंगे ऐसा नहीं यह को पड़ा हाँ इसके को ब्रावने तो रखीग है आप मारें चले आए और दूसरे आप्षिन को आप देखा इनी तीसरे को देखा नीए सवार ग सब्सक्राइब को बनाई लेते हैं फिर समझते हैं एक दिखुज है ए बी सी वाशन में कहा है बच्चों यह जो कोड़ सी है आपका ना यह नाइंटी डिग्री का है एक सम्खोंड त्रिभुज ए वी सी में कोड़ सी यहां से समझे देखो बच्चों यह दिखा जेरा होग एसी बराबर तीन सेंटी मीटर एसी कितना दिया है बच्चों तीन सेंटी मीटर और बी सी बराबर चार सेंटी मीटर बी सी कितना है चार सेंटी मीटर है तो बिन उसी से जाने वाली माधिका की माप क्या होगी पहले यह सब्द आपको जानना होगा यह माधिका क्या होती है बच्चों में बिंदू C से होकर जाने वाली माध्धिका बच्चों माध्धिका जैसा कि नाम से ही इस पच्च है किसी भी भुजा के मध्धिबिंदू से सामने के सिर्ष से होकर गुजरने वाली रेखा उस त्रिभुज की इस सिर्ष की माध्धिका कहना जी तो आप से क्या पूछ रहा है question में आपसे PC की value पूछ रहा है basically question में क्या पूछ रहा है बच्चो what is PC PC की value क्या है चलिए बच्चो ज्यान देते हैं और समझने का प्रयास करके ज्यान दो बच्चों माधिका के लिए एक formula होता है पहले तो आपको AB निकालना होगा और जो स्मार्ट बच्चे हैं वो तो इतना समझ ही गए होंगे कि यह एक अगर यह तीन है यह चार है तो यह पांच होगा किस हिसाब से पाइठा गोरस नियम के अनुसार अब यह पाइठा गोरस नियम क्या होता है हम लोग बच्चों लांग वीडियो अगला वैक जो आने वाला है उसमें डिटेल से इन सब बातों पर इतना मारमिक निसलेशन तोड़ा उत्तरप्रदेश तुम्हारे खुलर को देखेगा बस ध्यान दो और देखते चलो आगे क्या-क्या होता है ठीक है ध्यान दो बच्छो एक तम पूरा कंसेट्ट्रेट यहां करो तो यह इतना तो क्लियर है यह कितना होगा यह पांच होगा अच्छा हमने यह भी बता दिया आपको कि यह जो पी बिंदु है वो एवी का मध्य बिंदु है यह जो हिस्सा होगा यह पांच बटा दो होगा और यह जो हिस्सा होगा यह भी पांच बटा दो होगा बच्छो मेरे अगर आपको माधिका निकालनी है तो इसका एक सिंपल सा अधिकोरा है दिख़ांद टू इन्टू ilो माधिका जो है हमारी फी सीची जो हमको निकालते हैं इसकाइकrit प्लस इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हो इस फार्मूले की मदद से बच्चो मेरे आप लोग पीसी को बड़े आराम से निकाल सकते हो इस प्रकार का क्वेशन मान के चलो एकजाम में आने वाला है मैं कोई फर्जी क्वेशन में आये हुए क्वेशन सारे क्वेशन जो मैंने सलक्ट किया है सब पिछले पर इच्छाओं में आये हुए तो आपके आगामी को रिच्छा के लिए यह बहुत ही सहायक होने वाली है मेरी आगामी दस दिनों की टेस्ट सिरीज जरूर जोइन करो मौचो और उत्तर प्रदेश के हर एक बच्चे तक अगर आप यह टेस्ट सिरीज पहुचाते हो तो मुझ पर आप बहुत बड़ी कि आठो ऐसी की सथीयों कि इया सत्थीयों टीन संगी मेटर के टीन ृईर टीन का और देंगे को वर्ड भी सी कितना मैं एक छार संँом्तियां योग सार स्थीर चार वर्ड फिर दू करें च्छिय मुझे ग्याद करना है बच़िजम्स पी ऐसकर पीक इसका ईसका कर लिया ए एपी मुझे मालूम है बच्छो कितना है पॉंच बट्टा दो का वर्ट चेके बच्छो अब चलो इसको साभू करते हैं चार चो के 16 बड़ाबर दो पीसी तो हमें यांख ही करना है यह हो जाएगा बच्छो 25 बटा चार वर्ट करना तो आता ही होगा सबको ऐसा मुझे मान के चलना है 16 बच्छो 25 बच्छो थोड़ा जल्दी लगाओ इसको इधर ले आओगे तो यह बटे में हो जाएगा कितना हो गया 25 बटा दो बराबर पीसी का स्क्वार प्लस 25 बटा चार बच्छो मेरे आप जानते हो इसको इधर ले आओगे तो माइनस में हो जाएगा इसको जब इधर आओगे तो माइनस में हो जाएगा जान दो 25 बटा दो माइनस 25 बटा चार बराबर पीसी का स्क्वार अब जान दो इन दोनों में आपका इन दोन में जो लस होगा फूह च्छार तो दूने च्छार दो बार गया दो का गुणाः पचीस में हूगा 25 लास प्लस सोड़ी माइनस है तो हम आई किस लगाएंगे माइनस फिर चार एक कम चार एक का गुणा 25 प्रभवा तो कितना हो गया 25 बराबर PC स्क्वाइर जानदों बचों 50 में से 25 निकला तो तितना बचा 25 बटा 4 बराबर PC स्क्वाइर बचों में दोनों पच्छों का वर्ग मूल लेने पर क्या होगा बच्चों 25 यह आपका बच्चों हो गया 29th के सर इपना सिंटी मीटर कोड़ाय सेटी मीटर आसन में है बच्छोन जी हां बच्छों देखिए रसने का यह कोर्षन आपका धाइज सेटी मीटर開व कुए ठीक सॉटल में नुमर एनको हम लोग देखते हैं क्या दिया है साइन फीटा मायनस कास फीटा इजी को टीटा है तो क्या होगा नहीं चाइब लगाने का प्रयास करते हैं खोड़ा सबस्कों जटीन होगा लेकिन घबराना नहीं कि जो घबरा गया वह सवाल को नहीं लगा सकता बच्चों में पहले इसको पकड़े या यह बड़ा ही डिजाइन है एक दम इसको समझों पहले आप ध्यान दीजिएगा साइन थीटा माइनस कास थीटा इस इपल टू क्या दिया है बच्चों बन दिया है इसका वर्ग करने पर क्या होगा बच्चों कि दोनों पच्चों का वर्ग करना है यह दोनों पच्चों का वर्ग करने पर वर्ग करिए क्या होगा साइन थीटा माइनस कास थीटा का वर्ग करिए बराबर एक का वर्ग करिए इसको जब आप खोलेंगे तो क्या होगा साइन स्क्वाइब थीटा प्लस कास स्क्वाइब थीटा माइनस तू साइन थीटा इन्टू कास थीटा बराबर एक बच्चों मेरे इसकी वैल्यू वन होती है आप लोग जानते हैं साइन स्क्वाइब थीटा प्लस कास स्क्वाइब थीटा बराबर एक तो यह हो गया 1-2sin theta into cos theta बराबर 1 1 से यह 1 कट जाएगा वर्चों तो क्या बचा ? इन दो अमाउंट्स को भी आप उधर ले जा करके 0 कर सकते हैं बेसिकली हमको क्या मिलेगा ? sin theta into cos theta बराबर 0 अब इसको दिमाग में रख करके अब इसका मान हम लोग निकालने का प्रयास करते हैं देखिए क्या है बच्चो ? sin 4 theta plus cos 4 theta इसका मान आपको निकालना है बच्चो हम लोग एक दिमाग लगा सकते हैं बिन दिमाग लगाए कुछ होने वाला नहीं है इसको आप लिख सकते हैं sin square theta plus cos square theta का whole square जब आप करेंगे तो क्या आएगा है देजिए sin के power 4 theta cos के power 4 theta plus 2 sin square theta into cos square theta तो जो इस्टरा हो रहा है 2 sin square theta into cos square theta वही चीज़ यहां से हम घटा दे 2 sin square theta into cos square theta इसको घटा दिये तो इसकी पूरी की value इससे जाला नहीं है वही ही फिर ध्यान देजिए इसका मान क्या होगा sin square theta plus cos square theta अभी आपने यहां देखा धब जो sin square theta cos square theta का मान एक होता है तो इसका मान क्या हो गया 1-2 sin square theta into cos square theta फिर से दिमाग लगाईए बच्चो एक माइनस माइनस 2 2 into sin square theta cos square theta को या तो फिर यहां से सीधे देखो 2 sin theta into cos theta की value 0 है या थोड़ा अगर आपको ना समझ में आये तो इमाग लगा सकते हो इसको ऐसे लिखो sin theta into cos theta बच्चो दो दो बार है एक बार हमने ले लिए फिर लगाओ गोणा sin theta into cos theta यह इसका जो multiply कराऊगे तो सेम यही चीज़ है यह दूसरा ही नहीं वही चीज़ है हमने इसलिए इसको किया कि देखिए इसका मान यहां पर हम मिकाल जोते हैं क्या आया है जीरो तो यहां पर जैसे ही आप 0 रख देते हैं तो यह पूरी value क्या हो जाएगी 0 यानि कि 1-2 गोणा 0 गोणा 0 इस दोनों की value क्या है जीरो है तो यह पूरा amount क्या हो गया 1-0 यानि कि इसका answer क्या आगया बच्चो वन यह मत कहाना खोदा पहाड निकली चुहिया हाँ ऐसे बड़े बड़े पहाड खोदने पर चुहिया ही मिलती है तो इसका रिजन्ट हमारा क्या है बच्चो वन इसका सही option होगा ओक्य बच्चो ज्यान हाँ अगले question क्यों ध्यान दीजिया बच्चो क्या है two sign a बराबर two sign sign two a बराबर two sign a कितना मजदा question में रहादो sign two a बराबर two sign a तब सत्य होता है जबकि a बराबर यानि कोंड का मान क्या हो आपको इंगल की value निकालनी है आए बच्चो पहले आपको सवाल को देखते हैं क्या है sign two a बराबर two sign a अगर आप sign two a का फर्मूला जानते हैं तो तुरत लगा दीजिए क्या जानते हैं two sign a into cos a इतना तो जानते हैं आप लोग नहीं जानते हैं तो जान दीजिए sign two a या sign two theta कमान होते है two sign theta into cos theta sign two a है तो two sign a into cos a बराबर two sign a यानि ये two से two कटा sign से sign भी निका है तो क्या बच्चा कॉस ए कॉस ए बराबर एक कॉस ए बराबर एक तो ए बराबर क्या होगा बच्चो बताओ ए बराबर होगा जीरो डिग्री अता आपका कौन सा आप्शन सही होगा जीरो डिग्री अ हाँ चलिए अगले एक वर्शन को देखते हैं वर्चो यदि four ten theta is equal to three है तो four sign theta minus cos theta बटे four sign theta plus cos theta बराबर है यानि इसका महान निकालना है वर्चो इसको वर्चो यूज करते हैं ओके जहां देए आए हम लोग इस सवाल को लगाने का प्रयास करते हैं क्या दिया है वर्चो फोर ten theta बराबर three यहां से वर्चो दिमाग लगाओ तैन थीटा इसी पर्टू क्या हो जाएगा तीन बटा चार तैन थीटा में कितना हो गया तीन बटा चार अगर आप यह संकोड त्रिभूज बनाईए तैन थीटा को अगर आप अच्छे से जानते हैं तो आपने तो यह सुत्र जरूर हो जाएगा चार पाइधा दो प्रमेय का जर्व यूज करेंगे आप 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 जाएंगी कि कड़ हो जाएंगा अब हमको लंब ही मिल किया अधार भी मिल जाए अब हम लोग इसको बड़े आरामि से लगा सकते हैं आई यह सवाल को लिखते हैं कि और साइन थीटा स्ट कॉस्त थीटा सब का मार्म रखना पर आरूम रहें तो चाहरें न लिख يने साइन नत但是 क्या होते हैं पुम बटण यानी पीड वर्टा पॉंच मैंनस मैंनस म्या art यहではाँ आरभार्टे कॉर्ड यानि कि चार वचा मुण साइन साइन थीटा की वैलू लंब बटा कर्ण यानि पीन बटा पॉंच प्लस कास की वैलू चार बटा पॉंच अब इसको हल करिए उपर देखिए दोनों का हर पांच है तो लस अभी कितना हो गया पांच चार दियाएं 12 माइनस चार बटे चार प्लस या दोनों का लास आप देखिए पांच है तो चलिए दोनों का लास क्या हो गया पांच अब कि इतना हो गया बारव प्लस चार गया दिया बच्छों एक स्टेट इसको लगाईए फिर समझाते हैं 12 में से 4 निकलत गितना बच्छा आठ बटा पांच बटे बारव वग बच्छा बड़्टा पांच पांच से पांच क्या हो गया है बच्छों करत गिए अध्राव सही आपका अमें से श्टेक बच्छों आगले कुथ मैं पिटा दे रहे हैं उब जलीकी इनिसको मिझे लिए तो चुर्ट को वापस से रिवर्स करके देख सकते हैं कि जलिए नेस्ट क्वेशन नमबर फोर्टीन देखना मुझें क्या दिया है से ए प्लस टैन ए ए प्रेकेट में दूसरे प्रेकेट में क्या है ए माइनस साइन ए का मान आपको ज्यांत करना है यानि कि बच्छों पहने इसको सिंपल टू सिंपलेस्ट कॉम में कनवर्ट करके देखा जाये क्या दाता है आई देखते हैं शेग थीटा अगर आपको मलूम हो कि शेप ठीटा को लिखा जा सकता है एक बटा में आ सकता है साइन एक बटे कास एक अगर आप प्रिकोड मिती का बेहतरीन अध्यान किये हैं तभी ये चीज़िये समझ में आएगी बश्यों अगर आप नहीं भी कर पाए हैं तो आने वाले वीडियो में हम आपको बेहतरीन ध्याग से क्रिकोण मिती पूरा समझाएं ठीक है फिरार इस वीडियो को अंधतर जरूर देखिया और बने नहीं है हमारे साथ आपको भरपूर ग्यान प्राप्त होगा कैसे जो है पेपर में 100 अधिश्ट आपको अधिश्ट करके आए मैं दस दिनों में आपके समय प्राक्टिस सेट के माध्यां से इसको प्रेस करो देखो वर माइनस साइन एं फिर आगे लगा है दोनों का डिनामिनेटर यानि हर सेम है तो क्या हो जाएगा अल्लाव सब्सक्राइब यहां एक आए फिर जहां क्या जाएगा साइन ए ठीक है फिर एक माइनस साइन ए फिर से दिमाख लगाईए अब क्या हो सकता है या क्या बन सकता है बचो ध्यान दो इसके बटे कुछ नहीं है तो एक मान दो फिर दोनों का अगर आम गुरा कराना चाहें तो क्या हो जाएगा नीचे हो गय तो यह क्या है लगाओ बच्चो यानि यह बेसिकली क्या है एक माइनस साइन इसक्वाइर एक बटे कॉस एक और अगर वच्चो आपने इस फर्मुले को बहुत अच्छे से समझा है कौन सा फर्मुले को यह समझा रहे हैं साइन स्क्वाइर एक प्लस सको इसकृइर एक होता है तो अगर आप इसको उठाके उधर कर दें अप्सक्वाइर बेराबर लाइनस साइन इसक्वाईर एक यही चीज निया है और इसकी जगा पर यह लिख सकते बहुत ध्यान से इस बात को समझनाल यह देको आम समझा विए यही है इसको उठाके उधार कर दिया दें तो अब हम इसको इरेज कर दें यानि कि इसकी जगह पे आप लिख सकते हैं कास इसक्वायर ए बटे कास ए बच्चो ए कॉस ए से कॉस ए कड़ जाएगा बचा कितना कॉस ए आपका राइट एंसर क्या है बच्चो कॉस ए यहां कोने म मिल गया बहुत अच्छे पुड़े मन के साथ आप लोग लगे रहें आए पंद्रह नंबर के क्वेश्चन को हम लोग गरदा उड़ा देते हैं आपने 15 नंबर का वेश्चन बच्चो यदि ट्रिज्ज्य साथ सेंटीमीटर वाले एक व्रित के एक ट्रिज्य खंड का कोन साथ हैं तो ट्रिज्य खंड का छिट्रफल है व्रित हो गया चलो बन गया इस व्रित की तरिज्य कितनी है साथ सेंटीमीटर चरब यह भी है स्वाट डिगरी का कॉंड बना रहा है चरब हमने ऐसा किया इसको ऐसे लिए यह कॉंड कितना है वच्छों 60 डिगरी साथ इसकी तृजिया कितनी भी है साथ सेंटीमीटर अब आप्सन में तो फिर यहार इसकी कोई जरौत नहीं है ठीके तो यह कैसे लगता है इस प्रकार का क्वाश्चन अगर यह कोड ठीटा डिगरी होता साथ नहीं दें करके अगर यह थीटा लिया होता तो पूरे बृत का च्छेतर फल कितना होता है पाई आर इसक्वायर जानते हो बच्छों बिद्द के च्छेतर फल का सुत्र अगर उसकी त चोटे से भाग का ठीटा डिगरी का ही अगर आपको निकालना है तो फर्मूला बना सकते हैं थीटा बटे तीन सो साथ चाहे नितने डिगरी तो देखते हुए यह मान रखा नहीं है सिफ आप से कहा है हमारा सही ऑप्शन क्या होगा हम बता रहे हैं देखो पाई आर पीन सो साथ बस यह कीवर्ड फार्मूला रखा है आपसन चेक करो पहला ही आपसन आपका सही जारा है चिक इस प्रकार से यह आपके पंद्रह क्वेश्चन हम कंप्लीट कर आप बच्चों हाँ ज्यां दीजिए बच्चों क्वेश्चन नमबर सोला एक सुराही से लिए डिखित का संयोजट है दर्मियों के समय में तो सभी लोग सुराही में पानी पीथे ही होगे देखो सुराही कैसे होती है बच्चों ये सुराही का बेसिक विजाईन है एटोड़ा और चोटा ही नहीं न ये सुराही अब कमेंट में इसका जवाब जरूर दो कि ये सुराही किसका सईयोज़ है एक गोला और एक बेलन का कि एक अर्ध गोला और एक बेलन का कि दो अर्ध गोलों का कि एक बेलन और एक संकूर का इसका जवाब मैं नहीं बता रहा हूं इसका जवाब आप लो कमेंट में जरूर द अगले question को देखो एक से 10 तक की धनात्मक विसम संख्याओं का माध्य होगा चलो पहले एक से 10 तक की संख्याओं निखिलो तो एक संख्या है वोच जो एक विसम संख्याओं चलों प्रक्रणी यह ओगई एक से 10 के बीच विसम संख्याओं अब क्या कूछा है वचो इसका माध्य या साब कट में इसको केवल माध्य कह सकते हैं बराबर पदों का योग बटे पदों की पदों की संख्या यह सूत्र होता है बचो इसको दिमाग में एकदम रट करके जाना आप एक नंबर अभी तुरत करने जा रहे हैं तो पद कौन कांच से हैं बचो एक प्लस तीन प्लस पांच प्लस साथ प्लस नव बटे पदों की संख्या कितनी है यह दो तीन चार पांच से भाग दे लिए सब को जोड़ो बचो तीन एक चार पांच चार नव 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 अठारव असाथ पचीस पचीस बटा पांच इतना इंसर आगया वच्छों यहीं आपका राइट एंसर है तो पांच कहां मिलना ही यह आपका सही ऑप्स है ठीक है वच्छों चलिए अगले कोर्शन क्यों चलते हैं इसको इरेज कर दे रहे हैं ध्यान से देखिए ध्यान से लगाएं चलिए अगला कोर्शन देखते हैं वच्छों आखडों की माधिका होगी यह आखडों की क्या निकालना है वच्छों माधिका तो आखडे क्या-क्या है आखडे देखो आंकड़े क्या क्या है आंकड़ा है एक 13 है एक 15 है एक 16 है 17 है 19 है और 20 बच्चों आप देखिए कि यह क्रम से है कि नहीं बिल्कुल 13 15 16 17 19 20 बड़ते हुए क्रम यानि आर होई क्रम में यह द्यवस्थित है तो ऐसे पदों ऐसे आंकड़ों की जो माधिका निकाले जात को अगर यह सत्क्रम में होता है कि एक दो क्याल में चार पांच्रला आपर यह समझ्ख्या में व्ल상व के लिए और एक 25 लाव और पदों की संख्या बिसम है तब सुत्र होगा बच्चों तब जो माधिका होती है माधिका माधिका वराबर होता है बच्चों यान प्लस वन बाई टू वाँ पद यही आमकी माधिका हो जाती है इसकी माधिका बताओ तो आप कहेंगे अच्छा यह तो पांच संख्या है यान क्या है पदों की संख्या है यहां लिख लेना जहां यह बराबर पदों की संख्या अच्छा तो ज्यान दो अगर इसकी अगर आपसे माधिका पूचे तो विशम संख्या है पांच है तो यह यान यान पांच प्लस एक बटा दो पांच एक छे बटा दो यानि की तीन तीसरा पद आपकी क्या हो जाएगी माधिका और अगर पदों की संख्या समझा है पदों पी संख्या ऐसी यह वच्छों सम संख्या है एक प्लस दो चलो इसी में हम समझाते हैं इसमें समझाते हैं इसमें छे पद है अदों की संख्या समय तो फार्मूला होगा यन बाई टू वाँ पद प्लस यन बाई टू प्लस वाँ वाँ पद बटा दो इस प्लस जलोड़ तो इस फार्मूले की मदद से वच्छों निकलेगा आपका अगर पदों की संख्या सम है तब देख और hex यहां पदों की संख्या सम है शह पन हो तो यन बाई टूमा पद यरिश बटे दो यानि प्लस फीसरा पद क्या हैiben है प्लस यान बाई 2 प्लस 1 यानि 6 बटा दो यानि 3 प्लस 1 यानि 4 चार्मा पद है आपका 17 17 बटा 2 दोनों को जोड़नों बचो 16 दूना बद 30 और 1 तैंटीस तैंटीस बटा 2 यही आपका बचो राइट एंसर होगा यानि की आप्शन C इसको बड़े ध्यान से दिमाग में रखना वोच्छो इसको एकदम स्टार लगा करके माइंड में वैठा देना या प्रश्ण जरूर एक्जाम में आएगा मुझे पूरा भरोस्ता है इससे एक नाएक क्वेश्ण बनेगा चलो इसको मैं रेस कर देना हूं अब ले कोश्ण को देखते हैं यदी कुछ प्रश्णों का माध्य सत्ताइस बहुलक पैतालिस तम माधिका होगी बच्चों ज्यान देना यदि कुछ प्रेचणों का मध्यी 27 बहुलक 45 है तम माधिका होगी यारे बाचों माध्य माधिका और बहुलक यांसे समयो माध्य माधिका और बहुलक तीनों में एक छोटा सा रेलेशन है देखो मैं बताता हूँ क्या रेलेशन बहुलक बराबर तीन गुणित्ते माधिका माइनस दो गुणित्ते माधिका ये फार्मुला अगर आपने रट्टा मार लिया तो तुम्हारा खाम एक नंबर बच्चों फिक्स है अब ध्यांदो यथी कुछ प्रेशरों का माध्य 20 sitting, 45 यादि आपको माधिका नreनी है बहुलक और माधिकी दिया है च्षटकियों का खेल है वच्चों देखो बहुलक के तना है 45 वच्चा कि तीन गुणित्ते माधिका माधिका इंस निकाला है माधिका ही आपको क्या करना है वच्चो निकालना है माधिका माइनस दो गुणिते माधि कितना है माधि दिया है 27 माध्य कितना है 27 फिर से देखिए 45 बराबर तीन गुरिते माध्य का 27 दुने कितना हो गया 24 इसको इधार ले आओ बचो तो प्लस हो जाएगा इसको हम इधार लिखते है और ठीक है तीन गुरिते माध्य का बराबर 45 प्लस चववल बच्चो मेरे इसको हम इधार लाए है लेकिन इसको इधार लिखते है इसको उन्हाँ तीन गुरिते माधिका माधिका को मैं सार्ट कर दो लिख रहा हूं बच्चो कितना गया इसको काट दो तो माधिका हो अब है कितना गया तो इस प्रैक्टिस सेट का आखरी अब्जेक्टिव बड़ी महनत से आपने यहां तक रहाँ बना के रखता है इसके आगे वाला इस्सा बोच्चो अगरे वीडियो में आएगा कि आए बच्चो इस पुरे प्रैक्टिस सेट का जो 20 यानि 20 जो अब्जेक्टिव क्वेश्चन था उसका आखरी क्वेश्चन हम लोग लगाने जा रहे हैं बच्चो और इसका बाकी का जो डिटेल्ड क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीडियो में आने वाला है इस वीडियो म अगले जो है मतलब की अगले वीडियो में आपको और सारे क्वेश्चन देखने को मिलें आखरी क्वेश्चन की और ध्यान दीजिए जब यह पांसे को फेका जाता है तो तीन से छोटी एक विशव संख्या आने की प्राइक्ता है ध्यान दीजिए का बच्चो पहले यह प एक पांसे को फेका जाता है ठीक है तो पांसे में बहुचो एक से ले करके एक दो तीन चार पांच छे चे तब की संख्या क्या होती है लिखी होती है जब यह पांसे को फेका जाता है तो क्या करें तीन से छोटी एक विशम संख्या पहला कंडिशन तीन से छोटा होना चाह यह संध्या तो दो तो यह संभ्या है यानि केवल एक ही आ सकता है अब एक प्राइक्ता का सूत्र क्या होता है बराबर होता है। कोई भी घटना इस घटना के है गटना कि घटित पर कोने की संभावना बटे घटना के घटि होने की कुल संभावड कुल संभावड गटना कितने प्रकार से घटित हो सकती है अब गटना के घटित होने की संभावड जैसे सबस्य मेशला सर्वी विन लिवा प्रकार से हो सकती है और घटना के घटित होने की पुल संभावना यानि जैसे याप पॉसा फेकते हैं तो एक से ले करके छो तक के बीज का कोई भी अंग आ सकता है और ठाक घटना के घटित होने की कुल संभावना कितनी है 6 तो 1 बटा 6 यह जो आपको अगले वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखिए अपना व्यक्तित वाप इस प्रकार से विक्सित कीजिए कि आप से छोटे आपके सांद खुश महसूस करें धन्यवाद आपका दिन मंगल में